तो बस यहाँ से पर आपके जो है काफ़ी सारे कमेंट भी मुझे आ रहे थे। तो
अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो सबसे पहली बात तो ये है कि ये बैठती है जब वीडियो बनाने के लिए तो ये खूब सारी दुआएं देती है। किसको पता है? जो लोग इसको व्यूज़ देते हैं ना उन लोगों को, बाकी किसी को नहीं देती। यहाँ तक कि अपने बाप के लिए, अपनी बहन के लिए, अपने रिश्तेदारों के लिए, किसी के लिए इसके दिल से दुआ नहीं निकलती है। सिर्फ और सिर्फ उन लोगों के लिए निकलती है जो इसके डॉलर छापते हैं। तो ये जो तू ऐसी लंबी चौड़ी दुआ देती है ना झाड़ू वाली चुड़ैल, तो पहले है ना अपने घर वालों को दे दे, अपने ख़ानदान वालों को दे दे, अपने खुद के रिश्तेदारों को दे दे, बाद में बैठ के दुआएं करना जो तू फेक दुआएं करती है, ठीक है। तेरी दुआ से ना किसी को असर नहीं होता क्योंकि तू एक गिरी हुई घटिया औरत है। बाकी ये जो तू हर बार बोलती है कमेंट आ रहे थे, इंस्टा पे आ रहे थे, नीचे आ रहे थे, ऊपर आ रहे थे, तो कभी शो भी करवा दिया कर। अपने दिल की भड़ास तू निकालने के लिए बैठ जाती है, नाम डाल देती है कमेंट आ रहे थे। एक काम कर, तू दोनों जगह के ना कमेंट ऑफ कर दे। अगर तुझे बहुत कमेंट आते हैं, मजबूरी में तुझे आके बात करनी पड़ती है ना, तो एक काम कर, कमेंट बॉक्स ऑफ कर दे तू। इतना झूठ मत बोल वाईटी पे आके। और ये भी तूने ह- कितने टाइम से लगा के रखी है झूठ। हर बार तू आती है अपनी भड़ास निकालती है, नाम डाल देती है, कमेंट आ रहे थे, और आते हैं ना कमेंट तो नाम के साथ में ना शो किया कर इधर पे, समझ आई? कितना गिरेंगी बेशरम पैसे के लिए, लानत है तेरे ऊपर।
कमेंट आया कि आप जो है अपने अब्बू को जो है ना इज़्ज़त नहीं देती, उनका एहतराम नहीं करती और शादी पर भी नहीं बुलाया। जिन लोगों ने शायद वो वीडियो नहीं देखी जो मेरे अब्बू ने डाली थी।
अच्छा, ये जो अपने बाप की इज्जत नहीं कर रही है, अपने बाप के ऊपर उंगली उठा रही है, अपने बाप के ऊपर बात कर रही है, तो उसका रीज़न ये बता रही है कि मेरे अब्बू ने जो वीडियो डाली थी ना उसके वजह से मतलब ये जलालत पे उतरी हुई है। तो झाड़ू वाली चुड़ैल, मैं तुझे याद दिला दूं कि पहले तूने की अपनी औकात दिखाई, उसके बाद में तेरे अब्बू ने गुस्से में वो वीडियो डाली थी। अगर तू पहले ही उनको बुलाती, पहले ही उनको इज्जत देती, मान देती, और तुम लोगों का जो प्लान चल रहा है वो तू प्लान में शामिल ना होती पिटारा और बिल्लो के साथ, तो शायद तेरा बाप वो वीडियो नहीं डालता। ठीक हो गया। तो तू ये तो मत बोल के तेरे बाप ने वीडियो डाली इसके लिए तूने नहीं बुलाई। अरे कितना झूठ बोलेंगी। अल्लाह करे ना तेरा दिन दुनिया में ना अल्लाह है ना जानवर जो बज्जाज जानवर रहते हैं ना, अल्लाह उस तरह से तेरा मुंह बना दे, क्योंकि तू झूठ बोल रही है और वो भी बाप के लिए। तू ही थी ना वो जो बड़ी बातें करती थी कि सलमा के पास में तो मेरे बाप को ये तकलीफ है, वो तकलीफ है, वो मर जाएंगे, वो मिट जाएंगे, वो लुट जाएंगे, तो हमारे पास आएंगे, मैं रखूंगी, मैं मेरे अब्बू की बड़ी इज्जत करूंगी, मैं खिदमत करूंगी। क्या हो गया भाई? हाँ, और देख लिया आप लोगों ने, इसकी यही सारी बातें जब मैंने बताई थी कि ये अपने बाप को इस तरह से गालियां देती है, बेइज्जत करती है, हाथ उठाती है बाप के ऊपर, इसने बाप को इतना बार मार चुकी है ना कि कपड़े तक के फाड़ दिए बाप के। तो ये आ गई थी लेक्चर देने के लिए कि शायद आप फाड़ती होंगी अपने बाप के कपड़े, आपने अपने बाप के ऊपर हाथ उठाया होगा, हमारे में तो ये तरबियत नहीं है, हम तो बड़ी इज्जत करते हैं अपने बाप की, ये सब बोली थी इसने। और देख लो अल्लाह ने आज मुझे सच्चा साबित किया और इसको झूठा। जो सच्चाई थी ना वो अपने मुंह से और अपनी हरकतों से इसने साबित कर दी कि मेरी वो बोली हुई सारी बातें सच्ची थी। कितनी ये गिरी हुई और घटिया औरत है। जबकि चलो मान लिए कि तेरे बाप ने तुझे कुछ बोल दिया, लेकिन तेरा कहाँ से बनता था तू आके बाप को रिएक्शन दे रही है। और अभी तूने कुछ चार पाँच दिन पहले जो वीडियो बनाई थी डीडी और फातिमा के ऊपर, उसके अंदर तू बोल रही थी कि आ, मेरे से गलती हो गई, जज्बात में मैंने मेरे अब्बा के लिए वीडियो बना दी, मुझे नहीं करना चाहिए था। अभी चार पाँच दिन पहले ही तू बोल रही थी कि वो कितना भी बोले तो मेरे अब्बू है तो मुझे अब्बू के लिए बोलना नहीं चाहिए था, और अभी तूने फिर से यही वीडियो डाल दी। अरे कितना गिरेंगी najjo, ओए चुड़ैल कितना गिरेंगी। इतना याद रखना अल्लाह यहाँ का यहीं देता है। तेरे भी आगे अल्लाह ने इतनी सारी औलादें दी है, ये तेरी औलादों ने ना तुझे जलील किया ना तो मेरा नाम बदल देना, तू तू जलीलो ख्वार होएंगी। माँ बाप की बद्दुआ है ना कभी खाली नहीं जाती है, और तूने तो बहुत दिल दुखाई है, वो भी किसके चक्कर में, पैसे के, चैनल के चक्कर में। तेरे ऐसी औलाद होने से तो ना औलाद होना अच्छा। इतनी घटिया मैंने औरत नहीं देखी जितनी घटिया तू है, सच में। मेरा बस चलता ना तेरा मुंह है ना, जबान तेरी खींच के तेरे गले में लपेट देती मैं, गिरी हुई नालायक कहीं की। और जो लोगों को बड़ी पसंद आ रही है ना najjo की ये सब बातें, तो दिमाग में इतना जरूर रखना, जो बेटी अपने बाप की नहीं हुई ना वो किसी की भी नहीं हो सकती है। मौका मिलने दो, ये पिटारा को भी एक्सपोज करेंगे। और ये बात के ऊपर भी ध्यान जरूर देना, इसका बाप ना इसके खिलाफ वीडियो बना रहा है ना वो वाली वीडियो अब तक के वाईटी पे है वो डिलीट कर चुका, फिर भी ये बेशरम बैठ के बाप के ऊपर बात कर रही है। क्यों पता है? क्योंकि ना पिटारा का और उसकी माँ का ना इसको सपोर्ट है, और पिटारा और उसकी माँ के लिए ये कर रही है ये सारा कुछ। पिटारा को चाहिए कि अपनी माँ के घर का सत्यानाश करना है, उसको, उसको डिवोर्स करवाना है, ठीक है, और ये उसको सपोर्ट करने के लिए अपने बाप की जिंदगी खराब कर रही है। वरना पिटारा फिर इसको शाउट आउट नहीं देंगी, इसका चैनल डिलीट करवाएंगी, और जो भीख देते रहती है वो नहीं देंगी। इसके लिए ये इतना गिर रही है। सोचो जो बाप की नहीं हुई वो किसकी होगी। तो पिटारा तू भी रेडी रहे, एक ना एक दिन आएगा ऐसा ना कि ये तेरे को भी जलील करेंगी, टेंशन मत ले तू। ये झाड़ू वाली चुड़ैल, ये पिटारा जो अपने बच्चों की नहीं है, अपनी माँ की नहीं है, नौकरानी बना के रखती है, अपनी सगी बहन की नहीं हुई, ये तेरी हो जाएंगी। तो सही तुम लोग एक दूसरे को यूज़ कर रहे हो, लेकिन जिस दिन तुम लोगों का अल्लाह पाक रस्सी ढीली छोड़ेगा ना, दोनों की औकात बाहर आ जाएंगी। तेरे को तो ऐसा धोएंगी ना पिटारा कि याद रखेंगी तू। और तू इतनी बेशरम है, तू बोल रही है कि मैं वकार की फैमिली से बड़ी शर्मिंदा हूँ कि हमारे अब्बू ने ऐसा किए। अच्छा, तू शर्मिंदा कैसे हुई? तूने तेरे बाप के साथ में जो की उसके वजह से तू शर्मिंदा नहीं है? तूने क्या की अपने बाप के साथ? हाँ, तूने सारे गांव को दावत दी, सबको फंडिंग के लिए दावतें दे दे के बुलाई, लेकिन तूने अपने बाप को नहीं बुलाई। तुझे तो इस चीज़ पे शर्मिंदा होना चाहिए। वकरी के घर वालों से शर्मिंदा है, लख दी लानत है तेरे पर घटिया कहीं की। जब वकरी ने तेरे बाप का चैनल डिलीट किया तब तेरा मुंह नहीं खुला बोलने के लिए, तब तुझे शर्मिंदगी महसूस नहीं हुई? तेरे बाप ने कुछ बोल दिया तो तुझे शर्मिंदगी महसूस हो गई। वाह वाह वाह, तेल लेने जा रहे तू, इतनी घटिया औरत है। मैं बोलती हूँ ना, अल्लाह पाक ऐसी औलाद है ना, दुश्मन को भी ना दे। इतना झूठ बोलती है ये बंदी, इतना झूठ बोलती है कि हमने प्लानिंग की थी, हम यहाँ पे शादी करेंगे, पूरी गली सजाएंगे, ये करेंगे वो करेंगे। मेरे अब्बू ने एक एक बंदे को पकड़ पकड़ के बोले कि मैं इनकी शादी खराब करूंगा, मैं शादी में जाऊंगा भी नहीं। कभी बोलती है वो बोले कि मैं घर में बैठूंगा, वो बोले मैं छत पे बैठूंगा, वो बोले मैं जमील भाई के यहाँ उनके दोस्त के इधर चला जाऊंगा। अरे कोई एक बात बोलना, क्या बोले थे तेरे अब्बू ने? और कितना झूठ बोलेंगी। अगर तेरे अब्बू को शादी में नहीं जाना होता, शादी खराब करनी होती, तो वो ट्रेन से अकेले सफ़र करके गांव आए, घर का पूरा काम करवाए, कलर वगैरह करवाए, जो टूटी फूटी चीज़ें थी वो बनवाए, शादी की ही तो तैयारी कर रहे थे। ये सारा कुछ इतना उनका खर्चा हुआ, ठीक है। जो तूने बोली है ना कि पैसा तूने दिए, तूने नहीं दिए, झूठ कम बोल। तेरे बाप ने अपनी जेब से पैसा लगा के इतना खर्चा किया, फिर तुम लोगों ने अचानक से ये बोले कि हम लोग तो सितारा के ससुराल में शादी करेंगे, और उसको एक बार भी नहीं बोले तुम लोग कि तुम भी चलना या इतनी तारीख पकड़ रहे, ये कर रहे वो कर रहे, तब तेरे बाप को गुस्सा आया है, समझ आई? और तूने जो ये बोली है ना कि तेरे बाप ने बोला है मैं शादी खराब करूंगा, अब होगी इंशाअल्लाह तेरी औलादों की शादियां खराब। इतनी तो झूठी है, इतनी मक्कार औरत है। तुम लोगों को वहां पे शादी करवानी थी, ठीक है, क्योंकि जाहिर सी बात है लड़की छोटी है, यहाँ पे तुम लोग शादी करवाते भी तो कैसा। दूसरी बात, पिटारा को उसके साथ में सुहागरात मनानी थी। तीसरी बात के पिटारा को अपने घर में करना था सारा कुछ, ताकि वो ये क्रेडिट ले सके कि हमने सारा कुछ मैंने की हूँ, मैंने की हूँ, इसके लिए उसने वहाँ पे शादी करवाई। तो तू है ना इस चीज़ के लिए जो तेरे बाप को जिम्मेदार ठहरा रही है ना, तू है ना दोजख के लिए अपनी आग जमा कर रही है। तेरे ऐसी लानती औरत को तो ना मर जाना चाहिए डूब के।
हमने आपकी शादी पे कुछ ना कुछ ऐसा करना है जिससे आपकी शादी खराब हो। तो फिर सब लोगों ने यही सोचा कि एक तो सर्दी बहुत ज़्यादा है, बच्चों की तबीयत भी नहीं ठीक, ऊपर से जो है ना आना जाना इतना दूर का सफ़र है, बारात कैसे आएगी कैसे जाएगी, लेट होगा, धुंध भी काफ़ी ज़्यादा थी।
अच्छा, मतलब इन लोग सब जने मिल के वहाँ पे गए, तब इनको धुंध ज़्यादा नहीं लगी, इनको सर्दी नहीं लगी, वहाँ पे सर्दी नहीं थी।
इन लोग सफ़र करके गए, वहाँ से वापिस आए, तीन चार चक्कर हुए, वो मतलब सफ़र नहीं था। अगर दूल्हे वाले बारात लेके आ जाते ना तो उनको सर्दी लग जाती, मर जाते, मिट जाते, लुट जाते। ये कोई रीज़न है बताने का? हाँ, ये कोई रीज़न है क्या कि उन लोग बारात लेके आते तो सर्दी लग जाती, तो धुंध ज़्यादा थी और लोगों ने बोले कि तेरा बाप शादी ख़राब करने वाला है, ये भी रीज़न बताई इसने। तो najjo सच क्यों नहीं बताती है? हाँ, कि तेरी बेटी भगोड़ी है, है ना? जैसे कि पता चल रहा है कि तेरी बेटी तो अ, भाग गई थी वकार के साथ में या भागने वाली थी। तेरी बेटी का कैरेक्टर बहुत ज़्यादा ख़राब है, मैंने सुनी, वो वजह से तूने गांव में शादी नहीं कराई कि फिर उसके आशिक आ जाते, है ना? तेरी बेटी के काले चित्ते शादी में खुल जाते कि तेरी बेटी कितनी बदचलन औरत लड़की थी, ये वजह से तूने वहाँ जाके छुपके से शादी करवाई। ये मत बोल के तेरे बाप के वजह से करवाई। तू कितनी गिरी हुई औरत है ना, हमें अच्छे से पता है। हो सकता है कि बकरी का गिराई भी होगी उसने, है ना, तभी तो चुपके से शादी कराई ना। ये कोई रीज़न नहीं है जो तू दे रही है, समझ आई कि शादी खराब करेंगे। और वो भी बोल किसके लिए रही है, देखो ना, बाप के लिए। कितनी ज़्यादा ये गिरी हुई औरत है भाई। मैं तो बोलती हूँ ना, अल्लाह इसको ऐसा सजा देना कि इबरत का निशान बनेगी। लोग देख के है ना सबक सीखे कि माँ बाप की बेहुरमती करने पे अल्लाह जानवर की तरह मुंह बनाता है और कुत्ते की मौत नसीब करता है। ऐसा अल्लाह ताला ना इसके साथ में करे। नीचे सब जने आमीन जरूर लिखना। और एक बात याद रखना najjo, जिस तरह से तू बता रही है ना कि मैं अपनी औलाद की वजह से अपने बाप को ठुकरा दी थी, ठीक है, और तू बैठ के जो अपनी औलाद का हवाला देते हुए बता रही है ना कि मैं जो इतना गिर गई हूँ अपनी औलाद के लिए गिरी हूँ, तो तेरी औलाद भी खुश नहीं रहेंगी। जैसा तेरे बाप का दिल दुख रहा है ना, तेरी औलाद को देख के तेरा दिल दुखेगा, रोएंगी तू, उसकी खुशियों की दुआ मांगेंगी, क्योंकि माँ बाप का दिल दुखाना कितना बड़ा गुनाह है ना, ये अब तुझे पता चलेगा। तेरी औलाद के लिए तू इतना गिरी, झूठी कहीं की, देख लेना तेरी औलाद भी खुश नहीं रहेंगी। यही तेरी बेटी है ना, इंसाफ बीबी बन के आएंगी और बताएंगी कि मेरी फुप्पो ने ना मेरे हस्बैंड के साथ में मुंह काला कर ली, देख लेना तू। और जब भी ना तू एक काम करना, अपनी बेटी के खिलाफ वीडियो बना के ना पिटारा का सपोर्ट करना, बोलना ये तो है ही जात की बुरी, ये तो है ही बेकार, इसकी तो तरबियत ही अच्छी नहीं हुई है, पिटारा बहुत अच्छी है, ये बोलना तू। और इंशाअल्लाह वो दिन अल्लाह तेरी जिंदगी में लाए।
था। हमने ना बचपन में एक फिल्म देखी थी।
ये है जेड की सपोर्टर जेड। मिसाल दे दे के भी किसकी मिसालें देते हैं? फिल्मों की, बॉलीवुड की, गानों की।
पिक्चर के सीनों की, इन सब की। अरे हदीस में से बता देती ना, हदीस में से कुछ याद दिला देती, हदीस की कोई कहानी बता देती ना यहाँ पे आके कि हदीस में मैंने ये पढ़ी थी, ये सुनी थी, हदीस में ऐसा है। अगर ये फिल्म, फिल्म की तू एग्जाम्पल देने की बजाय अगर हदीस की एग्जाम्पल देती ना, तो माँ बाप कितने भी बुरे हो, कितना भी बुरा कर ले, लेकिन औलादों को हक नहीं है कि वो अपने माँ बाप के लिए एक लफ्ज़ भी मुंह से निकाले, पता है तुझे। लेकिन तूने किसका एग्जाम्पल दी? फिल्म का। मुझे सनम बेवफा के वो उसके बाप याद आ गए, वो अपनी औलाद के साथ में बुरा। अरे वाह, तेरी औलाद तेरी है, हाँ, और उसने जो अपनी औलादों के लिए किया, तेरे पेपर साइन हो गए, अ, इसके प्रॉपर्टी के, प्रॉपर्टी ले ली तूने और अब अपनी जात दिखा रही है। और कहाँ तो तू चार दिन पहले वीडियो में बोल रही थी मेरे से तो गलती हो गई, मुझे बाप के खिलाफ बोलना नहीं चाहिए था, माँ बाप जैसे भी हो माँ बाप होते हैं, बस वो एक सिचुएशन ऐसी बन गई थी, मैंने गुस्से में वीडियो बना दी थी। तो ये वीडियो तू क्यों बनाई है? अभी तो तेरे बाप ने कोई वीडियो नहीं डाला, कुछ नहीं डाला, तुझे शर्म नहीं आई? हाँ, अगर डालता तो भी तुझे शर्म आनी चाहिए, डूब के मर जाना चाहिए। और तू मरेंगी, तू कुत्ते की मौत मरेंगी, टेंशन मत ले।
दुआ ईमान कितनी छोटी है, जब हम लोग मेरी बच्चे गेट पर आती है ना तो डंडा उठा के भगाता कि चलो भागो यहाँ से, अंदर नहीं आना, आपके पाँव गंदे हैं। अंदर।
सुना आप लोगों ने, डंडा उठा के भगाता है, भगाते नहीं है, भगाता है। अगर इतना ही बुरा था तेरा बाप तो क्यों उसके नाम पे तूने इतने डॉलर छापी? अब्बू ने आज ये बोल दिए, अब्बू ने ये कर दिए, अब्बू के पास मैं रहूंगी, अब्बू की मैंने ऑपरेशन कराई, मैंने ये कर दी, अब्बू की खिदमत हो रही है, अब्बू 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 अब्बू। हाँ, इतना तूने व्यूज खाई, ठीक है, तूने खूब मस्का पालिश की, क्यों? क्योंकि प्रॉपर्टी के पेपरों पे तुझे साइन चाहिए था और तेरे बाप ने वो साइन कर दिया, तेरी भी प्रॉपर्टी पे, आयशा की, तेरी जो सासू माँ है बिल्लो छट्टी की जो बिगड़ेली औरत है उसकी, सब की प्रॉपर्टी पे जब साइन हो गया तो सब ने अपना असली रूप दिखाए, है ना। और मैं तो बोलती हूँ ना, ये जो अंकल के साथ में हुआ है ना, सही हुआ है, क्योंकि गलत को सपोर्ट करा था ना, मकाफाते अमल है ये। पिटारा को सपोर्ट किया था, बेटी के पास में भाग भाग के आया था, जो सच्ची थी, जिसके साथ में जुल्म हुआ था उसके खिलाफ तो खैर नहीं बोला, लेकिन उसका सपोर्ट भी नहीं किया ना। तो देखो अल्लाह ने इसको किस तरह से जलील किया, और वही बेटी से जलील किया जिसके उसको लग रहा था कि बड़ी इज्जत मिलने वाली है। लेकिन इतना तो मैं, अ, वादा करती हूँ कि न जो तेरा हाल है ना, बहुत बुरा होने वाला है, बहुत ज़्यादा बुरा। ये जो तू बच्चों के, बच्चों की बातों को लेके जो तू इल्ज़ाम लगा रही है ना अपने बाप के ऊपर, तो ये सारी हरकतें पिटारा ने कभी क्यों नहीं बताई कि मेरे बच्चों के साथ में ऐसा कुछ करता है? हम्म, क्यों नहीं बताई? अगर उसकी आदत ऐसी रहती तो वो तो सितारा के बच्चों के साथ में भी करता।
लेकिन तू देख ले कितना बड़ा इल्ज़ाम लगा रही है कि मेरे बच्चों को डंडे से भगाता है, कि पैर गंदे हैं, तुम लोग ऐसे हो वैसे हो। अरे लानत है तेरे ऐसी औलाद के ऊपर, तेरे को ना कसम से डूब के मरना चाहिए। तेरे को तो दिन दुनिया तो तूने खराब करी ही करी, तूने अपनी आखिरत भी खराब कर दी। ये डॉलर ये पैसों के पीछे तू अपनी आखिरत खराब कर ली है। लानत तेरे ऐसी औलाद पे। और ये तेरी औलादें जो है ना, ये तुझे एक दिन जलील करेंगे और पूरी वाइटी देखेंगी इंशाअल्लाह। और झाड़ू वाली चुड़ैल तूने ये जो बोली है ना कि मेरा बाप मुझे बेइज्जत करता था, बाजारों में बेइज्जत करता था, इधर बेइज्जत करता था, मैं घर पे जाती थी तो बेइज्जत करता था। अच्छा, आज तक के हमने तो नहीं देखे कि कौन से बाजार में तेरे बाप ने बेइज्जत किया, कौन सी मार्केट में तुझे बेइज्जत किया, कहाँ पे तेरे को बेइज्जत करके भगाया अपने घर से। आज तक के नहीं आया वो चीज़। मतलब कि जो बंदे बैठते थे एक दो तीन चार, उनके सामने किया, लेकिन तूने क्या की, तूने पूरी दुनिया के सामने बेइज्जत की अपने बाप को। कितनी अच्छी औलाद है ना तू। ये तेरा बेटा है ना, तेरे मुंह में देखना क्या देगा, ये लेगा अपने नाना का बदला और ये खुद नहीं लेगा। अल्लाह इसको है ना ये बनाएगा जरिया, ताकि तू खून के आंसू रोए। एक बेटा पैदा किए तुझे तो उसकी भी कदर नहीं है, है ना। उसके दिन रात तू पीछे पड़े रहती है, पैसा कमा के ला, कैसे भी करके पैसा कमा के ला। वो पूरा नशेड़ी बन गया है, वो तेरे को पट्टे से मार मार के तेरे से पैसा लेके जाएगा नशा करने। देख लेना वो दिन बहुत जल्दी आएगा। घटिया औरत, तेरे को शर्म नहीं आई बाप को जलील करते हुए? तेरी बड़ी इज्जत है, तुझे जलील कर दिए तो तूने बाप के खिलाफ वीडियो बना दी। अब तू जो जलील कर रही है बाप को, तुझे शर्म नहीं आई? अरे कितना गिरेंगी पैसे के लिए, अल्लाह करे ये सारे पैसे ना तेरी आस औलादों की ना इलाजों में लगे, हॉस्पिटलों में लगे तेरा टाइम और पैसा। तू जिस तरह से भरेंगी ना, अल्लाह देख दिखाएगा ना लोगों को, तो लोग है ना डरेंगे माँ बाप की बेहुरमती करने से। कितना गिरेंगी पैसे के लिए। अरे कितनी घटिया औरत है तू, डूब के मर जा गिरी हुई घटिया औरत। इसको तो ना मैं अभी और धोऊंगी, सही से धोऊंगी। बहुत इसको शौक है ना बाप की यहाँ पे आके बेइज्जती करने की। अरे तुम्हारा गंद तुम्हारे घर में रखो, गंदे खानदान के गिटा गटर के कीड़ों, अपने घर में रखो ये सारा कुछ। तुम लोग क्या सिखा रहे हो लोगों को कि माँ बाप की बेहुरमती करना चाहिए, सीना दिखा दिखा के नाचना चाहिए, पहले बड़ी बड़ी बातें करना चाहिए, फिर दुपट्टा उतार के फेंक देना चाहिए, मुंह पे मास्क लगाना चाहिए और सर खुला रखना चाहिए। ये सिखा रहे हो तुम लोग। अल्लाह करे तुम लोगों के चैनल है ना बैंड हो जाए, तुम लोगों के चैनल उड़ जाए। क्या सिखा रहे हो तुम लोग? हाँ, क्या बता रहे हो कि हमारे पाकिस्तान में ऐसा होता है? अपने देश का नाम डुबा रहे हो और बता रहे हो कि इस तरह से होता है, माँ बाप को ऐसे जलील किया जाता है। जो लोगों के दिल में थोड़ा बहुत भी होएगा ना, जो अपने माँ बाप की खिदमत नहीं करते होंगे, बेहुरमती करते होंगे, उन लोगों को तेरी ये घटिया वीडियो से और बढ़ावा मिलेगा। क्या ऐसा गिरा हुआ सिर्फ मैं नहीं हूँ, दुनिया में बहुत से है। तो अगर मैं डूबूंगा ना साथ में वो लोग भी मेरे चलने वाले हैं। ये सोच के वो बंदा और ज्यादा करेगा। तो अल्लाह तुझे ना इस तरह की सजा देना कि उनकी आंखें खुल जाए। मेरे तो दिल से आज तेरे लिए बद्दुआ निकली है, तेरे ऐसी औलाद अल्लाह किसी को ना दे, लानत है तेरे ऊपर।
और कहा मैं ये सोचती थी यार कि सलमा के साथ जुलूम हुआ है, इसने उसका सपोर्ट नहीं किया, अपने बाप की नहीं है तो ये क्या सलमा का सपोर्ट करेंगी। और पिटारा तू रेडी रहे, जब ये अपने बाप की नहीं हुई ना तो तेरी भी नहीं होएंगी, टेंशन मत ले तू, देख तेरा करती क्या है ये। चले इसको तो मैं और धोऊंगी और वीडियो बनाऊंगी इसके ऊपर, तो इसको सही वाला धोएंगे। अब ये वीडियो को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।